हाँ जी दोस्तों, very good evening और कैसे हैं आप? आप लोग के बहुत सारे mails आए थे कि मैं हम दो दिन से आप क्यों नहीं आ रही हैं? मुझे नहीं लगता कि इतनी प्यारी प्यारी वीडियोस हमाई डियेव बना रही हैं कि आपको मेरी याद भी आने चाहिए but really I pay gratitude to all divine feminines जो अपना soul purpose हमारी channel पर कर रही है क्योंकि यह हमारा channel है यह जो platform है यह मेरा नहीं है यह divinely guided है यह आपका है आपके जो भी downloads है आप बिलकुल अपना समझ के यहाँ पर share कर सकते हैं मैं बिलकुल divine से permission लेके कि अगर मुझे लगता है अगर मुझे permission मिलती है universe की मैं बिलकुल upload करूँगी क्योंकि यह हमारा channel है ओके आज की जो मेरी channeling है उसको start करने के पहले मैं एक बस question लेना चाहूँगी जिसे कि इन्होंने पूछा है कि माम TF journey का confirmation God से कैसे मांगे या यह एक illusion है आपको guidance और आपका help चाहिए माम देखिए सबसे पहले तो आपको God आपके पंदर ही है and you have to follow your gut feeling कि आप इस journey पे हो या ना हो लेकिन एक बात बेको सच है जो उन्होंने word कहा है ना illusion तो यह जो इस वकत energy है यह है ही illusion की manipulative energy, illusionary energy जो आपको ब्रहमित कर सकती है और आप ब्रहमित हो सकते हो आपको ब्रहमित किया जा सकता है ठीक है तो इस वकत ऐसी energy है जब से retrograde आया है कि बार-बार कोशिश की जा रही है कि आप बार-ब्रहमित हो जाओ maybe ऐसे post ऐसे चीजे आप पढ़ सकते हो, सुन सकते हो जो आपको बार-बार यह कहें कि ऐसी कोई journey होती नहीं है क्योंकि यह energy अभी रहने वाली कम से कम जून तक तो आपको समझना है इस चैनल पर 1.4K से ज्यादा वीडियो है तो या तो एक रस्ता यह है कि यह वीडियो आपको ब्रहमित नहीं करेंगे ठीक है तो यह वीडियो सुनिए अपना systematic inner work करिए अब रही बात कि कहीं हमारा हमा जिन्दगी खराब तो नहीं हो जाएगी देखिए अगर आप DM से obsessed होके inner work करते हैं तो बिलकुल आपकी जिन्दगी खराब हो जाएगी चाहिए आप twin flame journey में हो या आप एक illusinary journey पे हो आप सिर्फ सिस्टमाटिक इना वर्क करते हो तो यह तो शूर है कि आपकी जिन्दगी बिलकुल भी खराब होने वारी नहीं है बलके आप देखिए आज हमाई चैनल पे हर आल्मोस सभी सब्सक्राइबर कितनी ग्रोथ कर रहे हैं तो आप इसको illusion क्यों समझते हो एक journey मिली ह सुभी डियेफ ने कितना खुबसूरत बताया कि मैं बहुत blessed feel करती हूं कि हमें यह journey मिली है आपको illusion क्यों है क्योंकि आपको रखा जा रहा है आपको illusion में नहीं होना है आपको strong बनना है आपको अपने आप में form होना है कि yes I'm in this journey बस मुझे डियेम को outcome में नहीं रखना है फ पश्ता होगे नहीं दुखी नहीं होगे but once again अगर आपने डियेम को outcome में रखा है तो being in doing systematic in our being in this journey being in the term frame journey हो सकता है कि आपका union बहुत डिले हो जाए ठीक है I should be very honest with all of you चलिए let's start with the channeling and one more thing मुझे आप लोग बहुत सारे astrology की questions पूछते हो दोस्तों मैं आपको astrology के answers बिलकुल नहीं दे सकती ठीक है इस community में YouTube में ठे सारे बहुत ही अच्छे astrologers हैं आप प्रीज उनसे contact कीजिए और और कोई नहीं हो तो हमारे Embranze channel की जो सरे हैं वो he is the best astrologer I think तो आप उनसे connect करिये twin flame के लिए आपको कुछ भी जाना हो तो definitely I am here for your service okay so let's start with the channeling तो दोस्तों मैं क्या energy feel क कर रहे हूं आपके dm की मैं बहुत ही जादा जबर्दस वाली missing energy आपके dm की receive कर रहे हूं बहुत जादा ही आपके dm जो भी है collective में कितने percentage की लोगों के dm energy resonate करती है यह आप देखिए but I am receiving very sad energy very upset energy यह यह but obvious है क्योंकि retrograde है जिसने आपको confuse किया है यह उनको भी confuse कर रहा है इसने आपको illusion में डाला है वो भी हो सकते है but but I am not thinking कि वो overthink कर रहे है अब वो उनको बिल्कुल clarity मिल चुकी है तो वो overthinking नहीं कर रहे है वो missing energy में है वो your dm is simply craving for you ठीक है मैं यहाँ पर आपके dm को बढ़ाय दियां चाहूंगी कि इस वकत आपके dm overthinking नहीं कर रहे है इस तरह किसे confused नहीं है कि वो इस journey पर है कि नहीं या आप उनके best person है कि नहीं बस वो आपको best मानते है ठीक है वो twin का tag नहीं जानते है right but वो आपको अपना the best best buddy उनके core स से जोड़ा हुआ कोई someone very special या some past life connection, रूब का connection, आत्मा का connection बिल्कुल ऐसे resonate कर रहे है, feel कर रहे है, समझ रहे है and that is the reason कि वो आपको बहुत miss कर रहे है, वो बहुत upset feel कर रहे है, ठीक है, बहुत ही ज़दा deep you know missing वाली energy बज़े रिसीव हो रही है, ठीक है, पर thing is this कि वो contact क्य रहे है, तो कैसे कर रहे है, जो मैं receive कर रहे हूँ, telepathic contact आपको बहुत ज़्यादा, या to missing की energy आप receive कर रहे हो, या आपको इसे लगता है, इसे रोने का मन कर रहा है, I want to cry for no reason, या maybe वो कोई DM वाले game नहीं होते है, जो उनको ego होता है, आपकी DP को stalk कर रहे है, बहुत ज़्या सब्सक्राइब करो, या आपके DM जिजी प्रकार के spiritual team है, तो सीधे अपने दिल की जो हालत है, वो status पर लिखेंगे, अगर वो matrix twin है, धीट वाले DM है, तो वो कुछ ऐसी हरकत करेंगे, कि आप trigger हो जाओ, पस सीधे रस्ते चलते मनता नहीं है, matrix twin को, ठीक है, तो वो उल्टे तरीके से ही बुलाते है, similarly, dream में भी वो आपको आके परिशान कर सकते हैं, पर सामने नहीं बोलेंगे, यह हालत है, आपके matrix twin की, और spiritual twin है, जो कि आप से बिलकुल हो सकता है, contact करें, परकि मुझे अब ऐसी energy हा रही, कि they finally wanted to contact you, ठीक है, तो spiritual twin है, उनके energy मुझे ऐसी हा रही ह कि अब they are ready for the commitment, वो वो बुकुल अपना मन बना रहा है कि वो आपको commitment दे, आपसे मिलना चाहते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि, आपके DM को आपसे बहुत ज़दा बाते करने हैं, बहुत सारी बाते करने हैं, यह भी energy मुझे receive हो रही है, but वो देखिए, इस picture जो twin है, वो बिलकुल straight आपसे बाते करेंगे, straight confess करेंगे, अपनी missing energy, again यहाँ matrix twin के energy, fear वाली है, क्यों है fear के energy, हो सकता है कि आप इस fear, आप किसी fear के energy में हो, आप यह आपको देखना है, जैसे कि, for example, कि अगर आप merit हो, अपने partner से, अपने spouse से, maybe their car make or soulmate, ठीक है, और कहीं न कहीं आप confused होगी, या, suppose my husband or my wife is so nice, और कहीं मैं कुछ गलत तो नहीं कर रही हूं, या मैं ठीक से focus किस पे करूं, मैं अपने DM को claim करूं, या अपनी family पे focus करूं, तो इस तरीके से, अगर आप अगर tense हो अपनी life में, और आप प्रॉपरली अपना focus बना नहीं पा रहे हो, एक balance नहीं बना पा रहे हो, तो यही energy आपके DM की हो सकती है, कि वो भी, अगर आप उनकी पास भी अपना partner है, तो वो बहुत confused है, कि कहीं मैं अपनी DM से connect होके, अपन की बात बोलना चाहूंगी, कि you must learn balance in every sphere of life, अगर आपके husband या wife आपके partner है, जो कर्मा से जुड़े है, इस शुड़े है, इस इस 3D में आपका partner, आपके husband या wife है, आप उनके लिए dedicated हो, you should be honest with them, you should respect your husband or wife, you should be very caring, kind and everything for your partner, but 3D, 5D में हमारी आत्मा का हिस्सा, हमारा जो है, उसको आप compromise नहीं के सकते हैं 3D के लिए, please try to understand, कि आपको choice अपनी बिल्कुल clear रखनी है, that I claim my twin, ठीक है, I claim my connection, और फिर दूसरा, unfortunately, आप इतने misguide होते हो, क्योंकि बहार जो लोग twin नहीं है, वो हमेशा इस जर्नी के अगेंस जी वीडियो में आते हैं, कि ऐसी जर्नी होती नहीं है, यह सिर्फा को बर्बाद कर देगी, ठीक है, mislead कर देगी, तो इस कारण से आप और misguide होते हो, तो always remember कि जिसने मीठा खाया है, वहीं मीठे का स्वाथ जानता है, क्योंकि इस वकात इतनी manipulative energy है, बहार, इतना ज़्यदा misguide करने के energy है, इतनी illusory energy है, कि hopefully, आप भी उसका हिस्सा बन रहे हो, उसके victim बन रहे हो, ठीक है, एक बर अग आपने confirm कर लिया, कि मैं जानी पर हू then आपको misguide नहीं होना है, जो misguide आप जिससे हो रहे हो, वो सकते हैं वो इस जानी पर ना हो, वो नहीं जानते हो, ठीक है, तो please आप misguide नहीं होई है, क्योंकि आप अगर confused रहेंगे, या आप guilt में रहेंगे, तो आपके DM भी guilt में हो सकते हैं, अपने partner को लेके, वो भी misguide doubt and confusion, जबकि मैं भी देख रहे हो कि energy बिल्कुल change हो रही है, मैं तो regularly दो मेने से union के energy ही sense कर रहे हूं, मतलब कि they are ready to take stand for themselves, तो आप जब वो stand देना चाहते हैं, वो commitment देना चाहते हैं, उस time पे आप confused होजाओगे, सिफ misguide होके, एक इस manipulative energy में, तो then who will be responsible, no one will take charge of your life, right, आपक focus रहना है और trust करना है, क्या होगा, जादे जादे क्या होगा, कुछ नुकसान नहीं होगा, आपने life में satisfied ही रहोगे, अमीशा, अगर आप unmarried हो, तो या आप job search कर रहे हो, या पढ़ाई कर रहे हो, आपकी growth ही होगी इस journey पे, कुछ loss नहीं होगा, सीथे one condition, कि आपने outcome को द never be misguided by anyone, plus उनकी third party अगर है, तो वो completely जो married नहीं है, completely third party उनकी cut off हो चुकी है, they are now interested in you, they wanted to take stand for you, they are thinking about you, they are stalking your DP, चीक है, वो आपको manifest कर रहे है, missing, आपको miss कर रहे है, तो इस time पे आपको at least contact करें या ना करें, आप अपनी journey पे focus रहे है, देखते, divine खुद caller कीच के लेकर आएगा, ठीक है, so, मैं यह नहीं कह रही है, कि आपको connect करना है, आपको connect नहीं करना है, वो खुद ही आएंगे, ठीक है, it's only your test time, because वो खुद ही plan कर रहे है, आप से मिलने का, ठीक है, and right time पे, जब वो अपनी चीजों को, जो भी scenario चल रहा है उनकी life में, maybe he is going through the family issue, maybe ego का issue है, maybe negativity है, maybe your DM is mirroring you, whatever situation, वो पूरी clear होने के बाद, वो खुद आपके पास आएंगे, और बहुत से लोग मुझसे counseling के पुछते हैं, मैं DM को block कर दूँ, इस सवाल के जवाब मैं सिर्व आप से आपके angels, आपके DM को पूरा sign दे रहे हैं, ठीक है, वो sign दे रहे हैं, वो उनको push कर रहे हैं, your DM will take stand for you, because your DM is getting, feeling, craving for you, and they will contact you, ठीक है, अपना ध्यान रखिये, love you all, God bless you all.